Hello guys, welcome to my channel maths radiation. Hello students, आज के वीडियो में हम देखेंगे EXERCISE 7.2। इंस्ट्रक्शन तो उसमें ये दी है कि integrate the function in exercise 1 to लेके 37 क्वेश्चन। यहाँ पे कहीं पे भी मेंशन नहीं किया है कि सब्सटीट्यूशन का मेथड यूज़ करो। तो सबसे पहली और ज़रूरी बात यह है कि क्वेश्चन आपको पहचानने पड़ेंगे कि इसमें सब्सटीट्यूशन का मेथड लगेगा, और उसके लिए मैंने 4 केस बताए भी थे, उसके हमने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर ली है कि जिसमें आपको पूरा ध्यान कहाँ पे देना है कि एक तो फंक्शन के ऊपर कुछ पावर दी होती है, दूसरा क्या होता है कि एक फंक्शन है उसका डेरिवेशन उसके साइड में होता है, कभी ये भी होता है कि इंटीग्रेशन ऐसा भी होता है कि फंक्शन नीचे हो और उसका डेरिवेशन यहाँ पे ऊपर हो, ऐसा भी देते हैं। ठीक है, तो ये ऐसा कुछ है जिसमें आपको पता चल जाएगा कि इसका हाँ f of A, A x plus B ऐसा भी कहीं पे दिया है, तो उसमें अंदर का जो वेरिएबल चेंज हुआ है उसके बारे में हम मतलब उसको अज्यूम करेंगे इक्वल टू टी। ठीक है, तो मेरे, मेरी बात पहले जो मैंने बताई वो ये है कि क्वेश्चन में कहीं पे इंस्ट्रक्शन नहीं है आपको कि आपको सब्सटीट्यूशन का मेथड यूज़ करना है। That means कि आपको उसको आइडेंटिफाई करना है। जब सारे क्वेश्चन बहुत सारे मेथड्स हम पढ़ लेंगे, फिर जब क्वेश्चन सामने आए तो आपको उसमें से डिसाइड करना है कि कौन सा मेथड इसमें लगेगा। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन जो है वो बहुत ईजी है। जो ईजी ईजी क्वेश्चन है वो मैं नहीं करवाऊंगा, आपको सिर्फ हिंट देता चलूँगा क्योंकि हमने बहुत सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ली है। देखो ये क्वेश्चन को देख के ही पता चल जाएगा आपको कि इसमें इंटीग्रेशन में ये टू एक्स है इंटू यहाँ पे डी एक्स नहीं दिया तो हम लिख देंगे वन प्लस का एक्स स्क्वायर। अब वन प्लस एक्स स्क्वायर है उसके इक्वल टू टी अज्यूम करो तो भी ठीक है, वन प्लस एक्स स्क्वायर पूरा is equal to T assume कर लो तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, two x into d x is equal to का डी टी। तो आपका काम हो गया है। देखो दोनों ही वैल्यू आपको मिल जाएगी, मतलब कि ये वन अपॉन का ऊपर two x into d x आपको दिया गया है जो इसका ही डेरिवेटिव है, तो ये डी टी अपॉन टी हो जाएगा, that is equal to log of t plus c, that means log of one plus x square plus का सी। सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल आंसर। सेकेंड, इसमें मैं कुछ समझाऊंगा, आपको हिंट ही दूंगा सिर्फ, आपको पता चल जाएगा कि इसमें क्या है। देखो लॉग एक्स वाला है, ये integration log of x whole square है अपॉन में एक्स है इंटू डी एक्स। आपको ये ऐसा दिख रहा है बट मुझे तो ये ऐसा दिख रहा है, इंटीग्रेशन में लॉग ऑफ एक्स होल का स्क्वायर इंटू वन अपॉन का एक्स इंटू डी एक्स। मुझे पता है कि लॉग एक्स का डेरिवेशन वन अपॉन एक्स होता है, तो log x is equal to T assume किया तो यहाँ पे one upon x into d x Is equal to d t हो गया। तो इसको is equal to d t लगा दो, मतलब देखो ये पूरा लॉग एक्स का हमने क्या अज्यूम किया है, स्क्वायर लिया है, तो इसको t square into d t बता सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपका t cube by three plus c. इसको लिख सकते हैं कि log x to the power three plus c, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है, अपॉन में थ्री, हाँ अपॉन में थ्री भी आएगा। तो एक क्वेश्चन नंबर टू हो गया हमारा। थर्ड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन भी सेम ही है हमारे पास। थर्ड क्वेश्चन को थोड़ा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा because ये आपको देखने से सीधा ऐसे पता नहीं चलेगा। तो देखो थर्ड क्वेश्चन जो है उसको मैं सिंप्लीफाई कर रहा हूँ कि इंटीग्रेशन में वन अपॉन का ये पहले तो x plus x log x right into ऊपर हो जाएगा डी एक्स। तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि अगर नीचे से मेरा x common निकल रहा है तो डी एक्स अपॉन में x वन प्लस का लॉग x। अब आप one plus log x is equal to t assume कर सकते हो because one plus log x का आपके पास ये दिया है। तो देखो ये one plus log x is equal to मेरा टी हो गया, इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा वन अपॉन का x into d x is equal to d t. तो ये मेरा आंसर ऐसा कुछ हो जाएगा कि ऊपर ये जो डी एक्स अपॉन एक्स है उसको मैं डी टी लगा सकता हूँ, डी टी अपॉन में ये मेरा पूरा टी हो जाएगा। आगे का काम आप खुद को करना पड़ेगा आपको, राइट। मैं सिर्फ आपको एक एक हिंट दे करके आगे चल रहा हूँ because इससे भी अच्छे अच्छे सम हमने प्रैक्टिस में करे हैं। Question number four, question number four हमारे पास sine x into sine of cos x है। तो इसको इंटीग्रेशन में अगर मैं लिखूँ तो ये हो गया इंटीग्रेशन साइन ऑफ, अच्छा एक minute, sine x of sine x into यहाँ पे क्या है, अच्छा एक मिनट इसको हटा देता हूँ मैं। यहाँ पे मेरे पास है इनटू में साइन ऑफ कॉस एक्स, ठीक है, इनटू का ये डी एक्स। अब इसको लिखना है तो आपको पता चल जाएगा कि साइन के अंदर कॉस एक्स दिया है जिसका हमारे पास कोई आंसर है नहीं। तो सिंपल सी बात है, है कि put cos x in is equal to t, cos x का क्या हो जाएगा डेरिवेशन, माइनस का sine x into d x is equal to d t. तो मैं मेरे पास ऐसा अवेलेबल है sine x into d x is equal to minus d t हो जाएगा। देखो तो ये मॉडिफाई होकर के मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, आपको पता है कि ये साइन ऑफ कॉस एक्स जो है उसको पहले हम लिख देंगे तो साइन ऑफ ये साइन ऑफ ये टी हो जाएगा, ठीक है, इनटू ये जो sine x into d x है उसकी जगह पे माइनस का डी टी है तो ये डी टी यहाँ पे माइनस साइन आगे। अब आगे का काम आपको खुद को करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। तो नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव।
मैं सब में हिंट ही दूंगा बिकॉज, uh, प्रैक्टिस हो गई है इस टाइप के क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास question number 5। Question number 5 क्या बोल रहा है, देखो sine of a x plus b into cos of a x plus b. आपको पता चल गया होगा कि किसको क्या अज्यूम करना है। इंटीग्रेशन में ये sine of a x plus b into cos of a x plus b is equal to sorry into d x. अब ये क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं, देखो ध्यान से समझो कि मेरे पास जो cos of a x plus d है, साइन को अगर मैं अज्यूम करूँ कि sine a x plus b is equal to t, ठीक है, तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, cos of a x plus b into a x plus b का a into d x is equal to d t. तो यहाँ से मुझे ऐसा पता चला कि cos of a x plus b into d x is equal to d t upon a. तो मतलब ये फंक्शन मेरा रीडिफाइन होकर के ऐसा बन जाएगा। देखो sine of a x plus d is equal to t था, फिर cos of a x into d x, तो ये रहा cos of a x into d x that is d t upon a, तो वो ए वन अपॉन का बाहर आ गया इंटू ये डी टी हो गया। अब आगे का काम बहुत ही ईजी है, आपको खुद से करना है, right, very easy. Next question देखते हैं, that is question number 6। देखो क्वेश्चन नंबर 6 क्या बोल रहा है हमारे पास कि अंडर रूट में ए एक्स प्लस बी है, राइट। तो मैं यहाँ पे लिखूँ तो ये ऐसा हो गया कि under root a x plus b into d x. तो अज्यूम कर लो, put a x plus b is equal to का टी, इंटीग्रेशन से यहाँ पे a into d x, sorry differentiation से a into d x is equal to d t मिल जाएगा। तो ये कुछ ऐसा बन गया हमारे पास कि इंटीग्रेशन में टी की, okay, under root t into d t upon का ये वन अपॉन है, बिकॉज यहाँ से हमें सिर्फ डी एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो d x is equal to d t upon a हो जाएगा, वो ए मैंने बाहर ले लिया है। ये वन अपॉन का ए, अंडर रूट टी को आप टी की पावर वन हाफ भी लिख सकते हो इंटू डी टी, तो ये तो हो जाएगा टी की पावर थ्री बाई टू आगे two by three plus c, और ये one by a, one by a इसको लिख सकते हैं two by three multiply multiply under root नहीं but a x plus b की power three by two plus c. अच्छे से लिखो तो two by three a, a x plus b three by two plus c, done. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारे पास है 7।
ये रहा क्वेश्चन नंबर सेवन। ओके, देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में हम क्या करने वाले हैं कि अंडर रूट में जो दिया है उसको अज्यूम कर लेंगे। लेट्स से हमारे पास इंटीग्रेशन ये ऐसा हो गया x into का under root x plus two into d x, right. Assume कर लो इसको, put x plus two is equal to t. तो इधर से क्या पता चला कि x is equal to क्या हो जाएगा, t माइनस का टू। यहाँ से डिफ्रेंशिएट करोगे तो d x is equal to d t मिल गया, तो कोई दिक्कत नहीं है। फंक्शन कुछ ऐसा हो गया, x की जगह पे क्या रखेंगे, t minus two. Okay, under root का ये है, इसका क्या हो जाएगा, under root t into d x d t. Okay, under root t जो है उसको वन हाफ पावर काउंट करके अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो ये वन हाफ पावर यहाँ पे मल्टीप्लाई होगी तो टी की पावर हो जाएगी three by two minus two t की power one half into d t. आगे का काम खुद से करना है, सिंपल है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Okay, question number eight कुछ ऐसा बोल रहा है यहाँ पे कि integration over x into under root one plus two x square into का डी एक्स। आपको पता है कि ये टू एक्स स्क्वायर जो है उसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे हम तो हमें क्या मिलेगा, फोर कुछ, हाँ फोर एक्स मिलेगा। तो मैं उसको समझ रहा हूँ कि one plus two x square is equal to t, ठीक है। तो one plus two x square is equal to t, differentiation करो तो ये four x into d x is equal to d t. इधर से मुझे डी एक्स यहाँ पे into x is equal to d t upon में फोर मिल जाएगा। तो मेरा फंक्शन कुछ ऐसा बन गया, ये एक्स इंटू डी एक्स उसका मैं डी टी बाई फोर लगा सकता हूँ। तो ये रहा मेरा डी टी और यहाँ पे ये हो गया वन बाई फोर। अब क्या करना है मुझे, one plus two x square जो है उसकी जगह पे टी लगाना है, मतलब कि अंडर रूट टी हो गया। तो बाकी का काम तो सिंपल हो गया, one by two d t integration one by four. बाकी का काम इजी है, आगे खुद से। Now we will discuss question number nine. देखो तो क्वेश्चन नंबर नाइन मेरे पास जो दिया है, ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो पूरा आंसर दे दिया है इसने कि अंडर रूट में जो टर्म है उसका डिफरेंशिएशन बाहर दिया हुआ है। अगर ध्यान से देखोगे तो इंटीग्रेशन में ये four x plus two, under root में मेरे पास है x square plus x plus one into d x. Okay, समझना आप, अगर मैं x square plus x plus one is equal to मैं टी अज्यूम करता हूँ, इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूँ कि टू कॉमन निकाला तो ये two x plus one integration में x square plus x plus one, integration में जो चीज़ है, सॉरी अंडर रूट में जो चीज़ है उसका आप डिफ्रेंशिएशन करोगे तो आपको पता चल जाएगा x square plus x plus one का differentiation two x plus one होता है, तो वो बाहर दिया हुआ है, तो टू जो है वो एक्स्ट्रा है आपके पास। इसका डिफ्रेंशिएशन हो गया two x plus one into d x is equal to d t, right. ये क्वेश्चन क्या बन गया, अब देखो ये टू जो कांस्टेंट था बाहर आ गया, two plus two x plus one into d x, ये इन दोनों का तो डी टी बन गया है, अंडर रूट में जो चीज़ थी उसको अंडर रूट में टी लगा दिया, इंटू का ये डी टी हो गया। अब ये टू टी की power one half into d t, आगे का काम इजी है, you can do it by yourself, right. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten मेरे पास क्या है वो देख लो ध्यान से। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास ऐसा है कि इंटीग्रेशन में one upon x minus root x into d x. चलो वन अपॉन में इसको रूट एक्स कॉमन निकाल सकते, तो ये रूट एक्स माइनस वन हो गया इंटू का डी एक्स। अब ध्यान से समझना है इस क्वेश्चन को, इसमें अज्यूम करना है मुझे root x is equal to t, because root x is equal to t assume करने से मुझे क्या मिलेगा वो समझो आप। रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन में टू रूट एक्स होता है, तो ये पता चलना चाहिए आपको। ये देखो वन अपॉन में रूट एक्स आपको दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं root x is equal to t ले रहा हूँ, तो इससे मुझे मिलेगा क्या कि वन अपॉन में two root x into d x, one upon में two root x into d x is equal to में क्या हो जाएगा डी टी। हमारे पास वैल्यू है सिर्फ डी एक्स अपॉन में root x is equal to ये क्या हो जाएगा टू इंटू डी टी, ठीक है। तो अब अब आपका क्वेश्चन जो है कुछ ऐसा बन गया, इंटीग्रेशन में ये d x upon root x उसकी वैल्यू है टू डी टी, तो two common d t upon root x minus one मतलब कि टी माइनस वन। अब टी माइनस वन का क्या हो जाएगा log of t minus one plus c. आपके पास टी की वैल्यू है लॉग टी की वैल्यू रूट एक्स है under root x minus one plus का ये सी, ठीक है। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर टेन। अब मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूँ इसको और क्वेश्चन इलेवन नंबर का ले लेते हैं हम। चलो इलेवन नंबर का क्वेश्चन हमारे पास है, ये रहा 11 नंबर। ओके, सो 11 नंबर के क्वेश्चन में समझो अब इसको ध्यान से। Integration x upon under root में x प्लस फोर इंटू का डी एक्स। अब अज्यूम करना है अगर हमें यहाँ पे, तो यही अज्यूम करोगे कि x plus four is equal to t, जो अंडर रूट में है उसको ही, राइट। तो इधर से पता क्या चलेगा कि x is equal to क्या हो जाएगा, t माइनस का फोर, मतलब कि अगर डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो d x is equal to d t ही मिलेगा, तो उसका तो कोई दिक्कत है नहीं। चलो ये क्वेश्चन कुछ ऐसा बन गया। इंटीग्रेशन में ऊपर x की वैल्यू क्या मिली हमें, t minus four, तो ये हो गया t minus four upon में under root x plus four है तो उसका क्या हो जाएगा, अंडर रूट में t हो जाएगा इंटू डी टी। अब ये अंडर रूट वाला t सेपरेट करोगे तो ये t की पावर वन हाफ हो गई माइनस फोर टी की power minus one by two हो गई इंटू डी टी हो गया। बाकी का काम खुद से करना है इधर से आगे, राइट। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ऐसा है, एक्स क्यूब माइनस वन की पावर वन हाफ। देखो इंटीग्रेशन में एक्स क्यूब माइनस वन की power one half into x to the power five into d x, अरे इंटू डी एक्स। हमें पता है कि जिसकी पावर दी है ना उसमें दिक्कत होती है, तो वो वाला पूरा टर्म जो है उसको अज्यूम कर लेंगे हम इज इक्वल टू टी। बाकी का काम खुद से हो जाएगा। देखो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, मुझे पता है कि अगर एक्स क्यूब माइनस वन को टी अज्यूम करेंगे तो उसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो एक्स स्क्वायर डी एक्स आएगा, तो यहाँ पे इसको सेपरेट करना पड़ेगा एक्स स्क्वायर डी एक्स लाने के लिए। तो ये, ये हो गया मेरा एक्स क्यूब माइनस वन उसकी power one half sorry one by three into x cube into x square into d x, बराबर। अब देखो क्या पुट कर रहे हैं हम यहाँ पे कि put x cube minus one is equal to t, that means ये हो जाएगा मेरा three x square is equal to d t, अरे three x square into d x is equal to d t, that means ये हो जाएगा मेरा x square into d x is equal to d t upon three, ठीक है। एक इसका काम है और दूसरा इसका काम है। हाँ, एक इधर से एक्स क्यूब की वैल्यू भी मिलेगी, एक्स क्यूब की वैल्यू मिलेगी टी प्लस वन। तो अब फंक्शन हमारा मतलब जो इंटीग्रेशन हमें करना था उसका कुछ कैसा हो जाएगा वो समझो आप। अब इंटीग्रेशन कुछ ऐसा हो जाएगा कि इंटीग्रेशन में एक्स क्यूब माइनस वन का वन बाई थ्री है वो तो टी की पावर वन बाई थ्री हो गई, इंटू एक्स क्यूब को क्या लिख सकते हैं टी प्लस वन।
Into x square into d x को क्या लिख सकते हैं, डी टी बाई थ्री। तो ये हो गया हमारा डी टी वन अपॉन का three is equal to is equal to one upon का थ्री इंटीग्रेशन, ये टी अंदर डाल दो, टी की पावर हो जाएगी four by three plus T की power one by three into d t, separate करके सीधा इंटीग्रेशन, राइट। चलो अब थर्टीन नंबर का क्वेश्चन, थर्टीन नंबर का क्वेश्चन देखो, ये कुछ ऐसा है कि इंटीग्रेशन में x square into d x upon two plus three x cube whole cube. अब यहाँ पे आसानी से पता चलेगा कि two plus three x square जो है उसको हमें टी अज्यूम करना पड़ेगा, उसका डिफरेंशिएशन हम करेंगे तो हमारे पास थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स स्क्वायर आएगा, ऊपर एक्स स्क्वायर डी एक्स है तो काम बन जाएगा। देखो two plus three x square sorry x cube, put two plus three x cube is equal to t, that means ये हो जाएगा nine x square into d x is equal to d t, मतलब कि x square into d x is equal to मेरे पास डी टी अपॉन में नाइन। तो बनेगा क्या, x square into d x का लिखेंगे हम डी टी अपॉन में nine, that is one upon nine आगे, upon two plus three x cube जो है उसका हम टी लगा देंगे, उसका क्यूब हो जाएगा। तो ये वन बाई नाइन ऐसे ही इंटीग्रेशन टी की power minus three into d t, you can write. अब आगे क्या करना है आपको पता चल सकता है, राइट। थर्टीन हो गया, नाउ ये फोर्टीन, फोर्टीन नंबर जो है वो क्या बता रहा है, देखो ध्यान से। फोर्टीन नंबर है वो बता रहा है कि इंटीग्रेशन में वन अपन का x इंटू लॉग में x इंटू की पावर m, और यहाँ पे दो कंडीशन दी कि x मेरा ग्रेटर देन जीरो है वो लॉग का डोमेन हो गया, और m is not equal to zero, sorry m is not equal to one, because m equal to one ले लेंगे तो लॉग के ऊपर लॉग दूसरा लगेगा, ठीक है। देखो तो यहाँ पे मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि पुट हमें दिक्कत है जिसकी पावर है उसका, तो लॉग x और लॉग x का आपको डिफरेंशिएशन भी वन अपन एक्स दिया है इज इक्वल टू टी, तो ये हो जाएगा वन अपन का x into d x is equal to d t. तो ये क्या बन क्या जाएगा, ये इंटीग्रेशन, ये वन अपन एक्स, यहाँ पे डी एक्स लिखना रह गया था मेरा, d x, one upon x into d x को मैं डी टी लिख सकता हूँ अपॉन में लॉग एक्स की पावर एम है तो वो टी की पावर एम हो गई। अब देखो टी की पावर हम मान लो कि बाई चांस टी की पावर वन ले लेते हैं तो ये क्या बन गया डी टी अपॉन टी, इसका इंटीग्रेशन क्या होगा लॉग में टी, अब टी क्या है लॉग में लॉग एक्स, तो ये ऐसा हो जाता। ये ऐसा नहीं होना चाहिए, इसीलिए हमने क्या किया है, यहाँ पे m is not equal to one उन्होंने दिया है, तो मतलब कि इसका अब सिंपल तरीके से करना पड़ेगा कि ये t की पावर m m सिर्फ t की पावर m नहीं माइनस एम, ऊपर जाएगी तो माइनस एम हो जाएगी, इंटू ये d t is equal to is equal to t की power minus m plus one upon minus m plus one plus का सी। टी की वैल्यू आपके पास है तो इसको हम लिख सकते हैं लॉग एक्स की power minus m plus one upon minus m plus one plus c. आपको पता है कि लॉग की जो पावर होती है वो आगे लिख सकते हैं, that means ये माइनस एम प्लस वन आगे लिख दिया, लॉग एक्स हो गया अपॉन में m minus m plus one हो गया प्लस का सी, दोनों कट हो जाएगा, आंसर आपका हो जाएगा लॉग एक्स प्लस सी। ठीक है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, that is question number fifteen. Question number fifteen एक काम करो आप खुद से करो होमवर्क में, नाइन माइनस फोर एक्स को टी, फोर एक्स स्क्वायर को टी अज्यूम करके आगे का काम करना है। फिफ्टीन आपका होमवर्क है, मतलब वैसे जितने भी छोड़े सब भी आपके होमवर्क में ही है, बट फिर भी एक बार ये भी होमवर्क सिक्सटीन। अज्यूम क्या करना है, टू एक्स प्लस थ्री को यहाँ पे पुट करना है कि two x plus three is equal to का टी, तो बन क्या जाएगा e raise to t into d t. D t नहीं बनेगा, डी टी बाई टू बनेगा, because ये टू एक्स प्लस थ्री है उसका डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा यहाँ पे two into d x is equal to d t, that means d x is equal to d t by two, तो वो टू यहाँ पे आगे आ जाएगा। बाकी का काम आप कर सकते हो। अब पहुँचे question number seventeen. Question number seventeen again very easy, x square को अज्यूम कर लो, ऊपर इंटीग्रेशन दिया है, देखो क्या करना है, ये इंटीग्रेशन में एक्स अपॉन में मेरे पास e raise to x square है इंटू का डी एक्स है, मैं पुट कर रहा हूँ कि put x square is equal to t d x two x d t, तो x into d x is equal to d t by two. ठीक है, तो x into d x d t by two हो गया, तो अभी ये हो गया मेरा डी टी अपॉन में ई रेज टू टी हो गया, और ये डी टी बाई टू था तो वन बाई टू आगे हो गया। अब आगे का काम आपको खुद से करना है। ई रेज टू टी जो है उसका क्या हो जाएगा, इधर इंटीग्रेशन में e raise to minus t हो जाएगा, तो अब तो प्रॉब्लम हो जाएगी, आपको e raise to minus t का नहीं पता है, तो इसको मैं इजी बना देता हूँ, आप समझना आप कहाँ कैसे सोचना था इस टाइप के क्वेश्चन को। वो आपने ये जो भी किया है बहुत सही है, बट एक छोटा सा चेंज मैं कर रहा हूँ इसको। ये इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ई रेज टू माइनस का x square into x into d x, ऊपर गया तो माइनस हो गया, तो यहाँ पे अज्यूम कर लो minus x square is equal to d t, तो minus two x into d x, d t हो जाएगा, तो एक्स इंटू डी एक्स ये minus d t by two हो जाएगा, ठीक है। तो अब क्वेश्चन क्या बन जाएगा आपका, e raise to minus x square को टी समझा था तो ये टी हो गया, इंटू इसको d t minus d t by two तो माइनस वन बाई टू आगे आएगा, तो minus one by two e raise to t का e raise to t in plus c minus one by two e raise to minus x square plus c, right, simple. चलो 18 नंबर देख लो। 18 नंबर में आपके पास e raise to tan inverse x दिया है, तो वन अपन में एक्स स्क्वायर उसका डिफरेंशिएशन भी है, मतलब कि क्या पुट कर सकते हैं, पहले क्वेश्चन लिखना पड़ेगा ऐसे कि इंटीग्रेशन में e raise to tan inverse x upon one plus का x square into d x, तो put tan inverse x is equal to t, तो इसको लिख सकते हैं कि वन अपॉन में one plus x square into d x is equal to में डी टी बराबर। अब ये मेरा क्या बन गया देखो, ई रेज टू टी बन गया, one upon x square d x को क्या लिख सकता हूँ मैं, डी टी, तो इसका answer e raise to t plus c होगा। टी की वैल्यू आपने अज्यूम करी थी टेन इनवर्स में x plus c, right. Question number 19 देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 19 जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप उसको मार्क कर सकते हो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ऐसा, और इसका थोड़ा अलग तरीके से सॉल्यूशन निकालेंगे। तो ई रेज टू एक्स में जब भी इस टाइप का कुछ आए तो आपको यहाँ पे मैं जो तरीका समझा रहा हूँ उसी तरीके से सोचना है। देखो सबसे पहले तो ये मैंने लिख दिया कि e raise to two x minus one upon में e raise to two x plus one into का डी एक्स। आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पे कहीं पे भी एक भी चीज़ का कहीं पे डिफ्रेंशिएशन नहीं दिया। सपोज मान लो कि मैं e raise to two x plus one is equal to t assume करता, तो इसका डिफ्रेंशिएशन क्या होता, e raise to two x as it is, two x का two into d x is equal to d t. ऐसा तो कहीं पे हमें दिया भी नहीं है, राइट। तो हम क्या कर रहे हैं अभी वो ध्यान से समझो कि मैं यहाँ पे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को ई रेज टू एक्स से डिवाइड करता हूँ, तो ये मेरा e raise to two x है, ई रेज टू एक्स से डिवाइड किया, माइनस ये वन अपॉन में ई रेज टू एक्स हो गया, upon e raise to two x upon में ई रेज टू एक्स हो गया, प्लस ई रे सॉरी प्लस वन अपॉन में ई रेज टू एक्स हो गया, ठीक है, ओके। अब e raise to two x upon e e raise to x है तो उसको तो मैं ऐसे ही लिख सकता हूँ कि ई रेज टू एक्स, इसको लिख सकता हूँ e raise to minus x upon में ये हो गया e raise to x plus e raise to minus x. अब आपका काम हो गया है यहाँ पे, राइट, because आप अगर मैं यहाँ पे देखना, अब मैं वैल्यू पुट कर रहा हूँ वो समझो कि put E raise to x plus e raise to minus x, denominator में जो है is equal to t. Differentiation करो तो ई रेज टू एक्स का e raise to x, e raise to minus x का भी e raise to minus x होगा, बट माइनस एक्स का माइनस वन होगा, तो इतना हुआ into d x is equal to d t. तो ऐसी चीज़ तो ऊपर दी हुई है, मतलब कि अब हमारा फंक्शन कुछ ऐसा बन गया कि ऊपर जो e raise to x into e raise to minus minus x into d x दिया है तो उसको मैं डी टी लिख सकता हूँ, अपॉन में e raise to x plus e raise to minus x जो है उसको टी लिख सकता हूँ। तो ये आंसर हो जाएगा मेरा log of t plus c. इसको लिख सकते हैं log of e raise to x minus e raise to minus x into d, अरे मोड, ये ख़त्म करने के बाद मोड और प्लस सी, राइट। तो ई रेज टू एक्स वाले जो क्वेश्चन है वो आपको इसी तरह से सॉल्व करने हैं, because और कोई तरीका इसमें है नहीं। तो बस 19 तक रखते हैं हम। आपका होमवर्क जो है आज का वो 7.2 का क्वेश्चन नंबर 1 टू 19 ख़त्म करो एंड सेंड करो आज का होमवर्क, राइट। Thank you.
तो गाइज़ thank you.